Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि इंडिया में अभी केसेज दिन प्रतिदिन घट रहे हैं और ऐसे लग रहा है कि सेकेंड वेव का पीक आकर जा चुका है और हम जल्द ही नॉर्मल सिचुएशन में आ जाएंगे। हालांकि फ्यूचर के बारे में कोई नहीं बता सकता, मगर अभी तक की सिचुएशन को देखते हुए ऐसा महसूस हो रहा है कि ये जल्दी ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस सिचुएशन को देखते हुए हम मान रहे हैं कि neet 21 का एग्ज़ाम फर्स्ट अगस्त को ही होगा और एप्लीकेशन फॉर्म जल्दी ही यानी मई एंड तक स्टार्ट हो सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अभी सेवनटीन्थ मई को एजुकेशन मिनिस्टर की मीटिंग होने वाली है, उसमें ट्वेल्थ बोर्ड एग्ज़ाम के रिगार्डिंग इसमें हमें कुछ अपडेट मिल सकती है। तो दोस्तों, सौ बातों की एक बात यह है कि अभी तक की सिचुएशन को देखते हुए एग्ज़ाम फर्स्ट अगस्त को होने की पूरी पूरी संभावना है। तो जिन स्टूडेंट ने पोस्टपोन्ड को लेकर पढ़ाई छोड़ दी थी वो अभी एक्टिव हो जाओ, क्योंकि अभी भी समय है। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो ये कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस में सिर्फ दो दिन सॉरी दो महीने का समय ही सफिशिएंट है। दो महीने में पूरा एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस से पूरा हो सकता है। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए बस यही बताना चाहूँगा कि एग्ज़ाम फर्स्ट अगस्त को होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। आप उसी के अकॉर्डिंग अपने स्टडी करते रहें। बाकी जैसे भी कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में। तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।